हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish Giri. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Academic Performance indicators, या इसे हम Academic Performance index भी बोलते हैं या शॉर्ट में इसको API भी बोलते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे API के बारे में, API का मूल्यांकन कैसे होता है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो फ्यूचर में Assistant Professor बनना चाहते हैं या सहायक प्रोफेसर के लिए आवेदन करेंगे, उनके लिए ज़रूरी है कि वो API के बारे में अच्छी तरह से समझ लें कि API के अंदर किन किन पैरामीटर्स को चेक किया जाता है। बट बिफोर दैट एक नई गाइडलाइन जो कि यूजीसी के द्वारा अभी रिसेंटली ही जारी की गई है, जिसके ऊपर मैं पिछली वीडियो के अंदर डिटेल में डिस्कस भी कर चुका हूँ, इसको मैं थोड़ा सा आपको समझा दूँ, उसके बाद हम API को डिटेल में डिस्कस करेंगे। यूजीसी के चेयरमैन ने जो ट्वीट किया था कि यूजीसी के नए रेगुलेशन के अकॉर्डिंग अब पीएचडी जो है वो ऑप्शनल हो चुका है, यानी कि यदि आप Assistant Professor के लिए आवेदन करते हैं, Assistant Professor बनना चाहते हैं, तो उसके लिए पीएचडी मैंडेटरी नहीं है। पीएचडी अब हो चुकी है ऑप्शनल। नेट सेट स्लेट ये आपका जो है मिनिमम क्राइटेरिया होगा for direct recruitment to the post of Assistant Professor, यानी कि अगर आप नेट क्वालिफाई हैं तो आप Assistant Professor के लिए आवेदन कर सकते हैं किसी भी कॉलेज या किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर। पहले क्या होता था कि आप कॉलेज के अंदर तो Assistant Professor के लिए आवेदन कर पाते थे, लेकिन कुछ बड़ी-बड़ी जो यूनिवर्सिटीज़ थी वहां पर पीएचडी मैंडेटरी था, यानी कि नेट के साथ-साथ आपकी पीएचडी भी कंपलसरी थी। लेकिन अब जो नई रेगुलेशन आया है यूजीसी की तरफ से, जो नई गाइडलाइंस जारी की गई है, उसके अकॉर्डिंग यदि आप किसी यूनिवर्सिटी के अंदर भी Assistant Professor के लिए आवेदन करते हैं तो वहां पर पीएचडी कंपलसरी नहीं है। वहां पर सिर्फ नेट जो होगा या सेट होगा या स्लेट होगा will serve as the minimum criteria for direct recruitment to the post of Assistant Professor. तो ये नई गाइडलाइन जारी की गई है जिसके बारे में मैं पिछली वीडियो के अंदर डिटेल में बता चुका हूं। अब यहां पर एक और मैं जानकारी आपको मेंशन कर देता हूं। देखिए स्टूडेंट, डायरेक्ट आप प्रोफेसर नहीं बनते, किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंदर डायरेक्ट प्रोफेसर नहीं बना जाता। प्रोफेसर बनने के कुछ स्टेप्स होते हैं। पहले स्टेप में आप Assistant Professor बनते हैं, देन उसके बाद आप बनते हैं एसोसिएट प्रोफेसर। एसोसिएट प्रोफेसर आप कब बनते हैं? जब आपका एज ए Assistant Professor 8 से 9 साल तक का आपको एक्सपीरियंस हो, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये जो एसोसिएट प्रोफेसर होते हैं ये एक मिडिल लेवल के प्रोफेसर्स होते हैं। देन उसके बाद आप प्रोफेसर बनते हैं। अब हम बात करते हैं API के बारे में स्टूडेंट। तो यदि किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में इंटरव्यू के माध्यम से Assistant Professor का सिलेक्शन होता है तो एक लिस्ट जारी की जाती है, एक शॉर्ट लिस्ट जारी की जाती है इंटरव्यू के लिए, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल पूरे देश भर से उस यूनिवर्सिटी के अंदर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने आवेदन किया है, तो अब यहाँ पर यदि API के बेस पर इंटरव्यू हो रहा है तो उनकी सभी चीज़ें चेक की जाती हैं, जिसमें स्पेशली मैं तीन चीज़ों को मेंशन करना चाहूँगा। एक तो आपका एकेडमिक स्कोर, एकेडमिक स्कोर में जो है आपका एकेडमिक रिकॉर्ड चेक किया जाता है, जैसे कि आपकी यूजी, पीजी इसमें कितने मार्क्स थे, आपके पास एमफिल डिग्री है या पीएचडी है, नेट है या नेट विद जेआरएफ है, इस तरह के एकेडमिक स्कोर को देखा जाता है। उसके बाद नंबर सेकंड आपकी रिसर्च पब्लिकेशंस देखी जाती है। देन थर्ड नंबर पर आपका देखा जाता है टीचिंग एक्सपीरियंस। तो इन तीनों चीज़ों को ही API के अंदर इंक्लूड किया गया है, राइट। इन्हीं के बेस पर API का मूल्यांकन किया जाता है, जिसको मैं आपको एक छोटे से एग्जांपल के साथ समझाऊंगा। देखिए स्टूडेंट, डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज या कॉलेज का जो API को मूल्यांकन करने का तरीका है वो अलग-अलग हो सकता है। किसी में जो मैक्सिमम मार्क्स है वो अलग-अलग हो सकते हैं, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या रिसर्च पब्लिकेशन, किन चीज़ों को वो इंक्लूड करें ये कॉलेज या यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड होता है। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा आपको एक आइडिया दे देता हूँ, जिससे कि आपको एक आइडिया हो जाए कि API के अंदर किन-किन चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, राइट। तो ये एक सिर्फ एक एवरेज आप समझ सकते हैं या फिर एक एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि अलग-अलग यूनिवर्सिटी का अलग-अलग क्राइटेरिया होता है API स्कोर को चेक करने का, राइट। तो देखिए स्टूडेंट, API के अंदर सबसे पहले देखा जाता है आपका academic score, right. Academic score के अंदर आपका एकेडमिक रिकॉर्ड चेक किया जाता है, जैसे कि आपके ग्रेजुएशन में कितनी परसेंट है। यदि आपके 80% से ज़्यादा है, ठीक है, 80% है या 80% से ज़्यादा है, तब आपको 15 नंबर मिलेंगे, ठीक है। यदि आपके ग्रेजुएशन में 60 या 80% के बीच में है तब आपको 13 नंबर मिलेंगे। अब यदि कोई स्टूडेंट कहे कि सर मेरे 79.9% है, तो भी उस स्टूडेंट को सेकंड कैटेगरी के अंदर ही रखा जाएगा, यानी कि उसको 13 नंबर ही मिलेंगे। क्योंकि स्टूडेंट यदि आपके 80% है या 80% से ऊपर है तब आपको 15 नंबर मिलेंगे, राइट। और सेकंड कैटेगरी के अंदर उन स्टूडेंट्स को रखा गया है जिनके ग्रेजुएशन में मार्क्स 60 से 80% के बीच में है। अब ऐसे स्टूडेंट जिनके मार्क्स 55 से 60% के बीच में है उसको 10 नंबर मिलेंगे, और यहाँ पर जो मैक्सिमम मार्क्स है वो 15 है, राइट। यानी कि अगर कोई स्टूडेंट कहे कि सर मेरे 85 है, 90% है, 95% है, तो क्या मेरे मार्क्स जो है वो इंक्रीज किए जाएंगे? तो नहीं, उसको भी 15 नंबर ही कंसिडर किया जाएगा, राइट, क्योंकि मैक्सिमम मार्क्स जो है वो 15 नंबर है। अब हम बात करें पोस्ट ग्रेजुएशन के बारे में, यानी कि कोई ऐसा स्टूडेंट जिसके 80% से ज़्यादा है पोस्ट ग्रेजुएशन में, तो उसको 28 नंबर मिलेंगे, राइट, 28 मार्क्स API के अकॉर्डिंग। इसके बाद यदि उसके 60 से 80% के बीच में है तो वो 25 उसके परसेंट होंगे। यदि 55 से 60% है तो 20 मार्क्स, ठीक है। और मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, 28। यानी कि कोई स्टूडेंट कहे कि मेरे पोस्ट ग्रेजुएशन में 90% है तो भी उसको 28 ही मिलेंगे, मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर 28 है। इसके बाद यदि कोई स्टूडेंट है जिसका एमफिल कंप्लीट है, बहुत पुराना स्टूडेंट है, उसके पास एमफिल है, तो उसको 7 नंबर दिए जाएंगे यदि उसके 60 से 80% के बीच उसका जो परसेंटेज है एमफिल में। लेकिन अगर 55 से 60% है तो उसको 5 नंबर दिए जाएंगे। यदि कोई ऐसा स्टूडेंट जिसकी पीएचडी कंप्लीट है तो उसको पूरे 30 नंबर दिए जाएँगे। इसीलिए मैं कह रहा था पिछली वीडियो के अंदर अगर API स्कोर के बेस पर एडमिशन हो रहा है तो ध्यान रखना पीएचडी के अब भी 30 नंबर हैं और 30 नंबर बहुत ज़्यादा बैठते हैं, राइट। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। तो जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि पीएचडी करना चाहते हैं, डेफिनेटली आपको पीएचडी करना चाहिए। आप ये मत देखें कि पीएचडी मैंडेटरी है या नहीं है, आप अपना रिसर्च वर्क कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट, मैंने पिछली वीडियो के अंदर आपको ये भी बताया था कि पीएचडी भले ही आज कंपलसरी नहीं है, हो सकता है कि फ्यूचर में पाँच साल बाद, दस साल बाद फिर दोबारा से कंपलसरी कर दें, तो इसलिए आपको पीएचडी कंप्लीट करना चाहिए। इसके अलावा यदि API स्कोर के बेस पर अगर आपका मूल्यांकन हो रहा है तो वहाँ पर स्टूडेंट्स सारी चीज़ें देखी जाएँगी और आपकी पीएचडी कंप्लीट नहीं है और काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि पीएचडी कंप्लीट कर चुके हैं, तो ऐसे स्टूडेंट्स को पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान रखें। यदि कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसका नेट विद जेआरएफ यानी नेट के साथ साथ जेआरएफ भी क्लियर है तो उसको सात नंबर दिए जाएँगे, ठीक है, मैक्सिमम मार्क्स भी सात नंबर है। लेकिन कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसका नेट क्लियर है लेकिन जेआरएफ क्लियर नहीं हुआ तो उसको पाँच नंबर दिए जाएँगे, ठीक है। यहाँ पर अभी इस तरह से कंसीडर मत करना कि सात और पाँच बारह, इस तरह से मत करना। दो नंबर सिर्फ जेआरएफ के हैं, पाँच नंबर नेट के हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। इसके बाद जो आपका सेकंड पैरामीटर है वो है रिसर्च पब्लिकेशन। अब आपने जितनी भी रिसर्च पब्लिश की हुई है उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलते हैं। मैक्सिमम यहाँ पर भी टेन मार्क्स हैं। अगर आपने पाँच रिसर्च भी पब्लिश की हैं तो दो नंबर ईच पब्लिकेशन यानी हर पब्लिकेशन के दो नंबर आपको मिलेंगे और मैक्सिमम मार्क्स स्टूडेंट दस नंबर है, ठीक है। इसके बाद API में नंबर थर्ड पैरामीटर जो चेक किया जाता है वो है टीचिंग एक्सपीरियंस। अब यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो सोच रहे होंगे कि सर टीचिंग एक्सपीरियंस कहाँ पर। अब देखो काफ़ी सारे ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जिन्होंने Assistant Professor के लिए आवेदन किया है लेकिन उनका जो टीचिंग एक्सपीरियंस है वो प्राइवेट कॉलेज में है, तो क्या वो मान्य होगा या नहीं मान्य होगा? तो ये डिपेंड करेगा कॉलेज के ऊपर, ठीक है। यानी कि जहाँ पर आप आवेदन कर रहे हैं जिस यूनिवर्सिटी या जिस कॉलेज में, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। इसीलिए मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका था कि यहाँ पर मैं जो API का मूल्यांकन करके दिखा रहा हूँ, यानी किस प्रकार से आपको मिलेंगे मार्क्स, ये सिर्फ एक तरीके से एग्जाम्पल के रूप में है। हर यूनिवर्सिटी का, हर कॉलेज का जो API है वो डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। तो टीचिंग एक्सपीरियंस में यदि आप किसी डिग्री कॉलेज में पढ़ाते हैं या किसी यूनिवर्सिटी के अंदर, तो वहाँ पर दो नंबर आपको पर ईयर ईयर के अकॉर्डिंग आपको मिलेंगे और यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स टेन है, यानी कि अगर आप छः साल, सात साल, आठ साल पढ़ाएँगे तो भी आपको दस नंबर ही मिलेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से टोटल मूल्यांकन किया जाता है API का। तो यहाँ पर आप लोग सिंपली देख सकते हैं आपके पास कौन-कौन सी डिग्री कंप्लीट है, आपके पास आपने कौन-कौन सा क्राइटेरिया है वो उसको कंप्लीट किया है, उसी के बेस पर आप अपने मार्क्स भी कंसीडर कर सकते हैं। लगभग इसी तरीके से आपका मूल्यांकन होता है API का, लेकिन थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मार्क्स हो सकते हैं अलग-अलग कॉलेज का। इसके अलावा स्टूडेंट काफ़ी सारे यूनिवर्सिटी या काफ़ी सारे कॉलेज में API के अंदर आपके जो मेडल्स हैं, आपके जो सर्टिफिकेट्स हैं, आपके जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड चीज़ें हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, वो सारे चीज़ें भी चेक की जा सकती हैं।
राइट। तो ये था स्टूडेंट API के बारे में। यदि आपको कोई भी डाउट हो API के रिगार्डिंग तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट्स, बाय बाय, टाटा।